आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, हमारा जो क्वेश्चन है इसमें बोला है कि एक concave spherical surface है, ठीक है, जिसकी रेडियस कितनी है, टेन सेंटीमीटर है। वो दो हमारे मीडियम्स को सेपरेट कर रही है, एक्स और वाई को, जिनका refractive index four by three and three by two है, ठीक है। अब बोला है कि ये जो सेंटर ऑफ curvature है अगर वो एक्स में लाई करता है, ठीक है, तो अगर एक ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखा है, एक्स में रखा है, तो उसकी जो इमेज बनेगी वो कैसी होगी, ठीक है। तो चार ऑप्शन दिए हैं तो बताना है। तो हम सबसे पहले क्या करें, ये मान लो हमारा concave surface है, ठीक है, इधर हमारा एक्स है, इधर हमारा वाई है, तो ये सेंटर हो जाएगा इधर, ठीक है, और इधर हो जाएगा हमारा एक्स मीडियम, इधर हो जाएगा वाई मीडियम, ठीक है। तो एक्स का जो refractive index है वो फोर बाई थ्री है, जो वाई का refractive index है वो two by three by two है, ठीक है। अब हमें क्या दिया है, हमें दिया है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो इधर रखा है, यानी हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ रखा है, माइनस यू में रखा है, ठीक है। और जो हमारी रेडियस है वो भी कितनी है, माइनस टेन है, ठीक है। तो अगर हम क्या लगा दें, image formation by spherical surface लगा दें, ठीक है, तो क्या होता है हमारा म्यू टू, जहाँ हमारी इमेज बन रही है, डिवाइडेड बाई वी माइनस क्या होता है म्यू वन, म्यू वन की वैल्यू कितनी है four by three divided by image distance minus U is equal to mu two minus mu one, three by two minus four by three divided by R. R की वैल्यू कितनी है माइनस टेन, ठीक है। तो अगर इसको देखें हम तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा थ्री बाई टू वी। अगर हम इस वाले टर्म को उठा के इस साइड ले जाएं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus four by three U, ठीक है। और इसको हम अगर घटाएंगे तो ये कितना आएगा हमारा, ये आएगा हमारा, इसको लिखें तो इसको हम लिख सकते हैं नाइन बाई सिक्स माइनस, इसको हम लिख सकते हैं एट बाई सिक्स और डिवाइडेड बाई माइनस टेन, ठीक है। तो फाइनली हमारा क्या आ जाएगा, सॉरी ये हमारा क्या आ गया, प्लस है यहाँ पे, क्योंकि हमने इसको इधर ट्रांसफर कर दिया था, तो आ जाएगा three by two V is equal to minus four by three U plus, ठीक है, ये माइनस इधर आ जाएगा तो माइनस ये आ जाएगा हमारा वन बाई सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या देख सकते हैं, यहाँ से हम देख सकते हैं कि u की वैल्यू हम कुछ भी रख लें, इस u की वैल्यू हम कुछ भी रख लें, अगर हमने इसको इस साइड रखा है, ठीक है, तो जो टोटल वैल्यू आएगी v की वो हमेशा कैसी आएगी, नेगेटिव आएगी, ठीक है। U का मैग्नीट्यूड हम कुछ भी रख लें, जो वैल्यू आएगी वो नेगेटिव ही आएगी v की, ठीक है। अगर v की वैल्यू नेगेटिव आएगी इसका मतलब क्या है कि v हमारा इस तरह बनेगा, तो हमारा ऑब्जेक्ट भी इधर ही रखा था और हमारी इमेज भी वापस बन रही है, जबकि रेज हमारी कहाँ निकल गई, अगले मीडियम में निकल गई। यानी कि जो हमारा रिफ्लेक्शन है, सॉरी रिफ्लेक्शन के बाद हमारी रेज एक्चुअली में मीट नहीं कर रही है, ठीक है, वो हमको पीछे कहीं मीट करती हुई दिखाई देंगी तो वहाँ पे उसकी इमेज बनेगी। यानी कुछ भी हो जाए, यू की वैल्यू आप कुछ भी रख लो, जो इमेज बनेगी वो हमेशा कैसी बनेगी, ऑलवेज वर्चुअल बनेगी, ठीक है। तो हम पढ़ते हैं वो अपना ऑप्शन क्या दे रखा है। पहले में दे रखा है कि इमेज हमेशा रियल होगी, तो गलत, इमेज हमेशा कैसी होगी, वर्चुअल होगी, ठीक है। इसमें दिया है कि image is real if the object distance is greater than 90 centimetre, तो ये भी गलत है हमारा, ठीक है। तीसरा दे रखा है कि इमेज इज ऑलवेज वर्चुअल, तो ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। चौथा भी पढ़ लेते हैं। चौथे में दिया है कि image is virtual only if the distance is less than 90 centimetre, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि हमारी जो इमेज है वो हमेशा वर्चुअल होगी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।